मुझे सलाम सो हेलो क्रेंट कैसे हो आसा करता हूँ आप अच्छे हैंगे तो 15 अगास्त वारा वीडियो कैसे एडिट किया जाता है तो यह जो आप स्काइप पे फ्लेक देख रहे हैं तो पहले इस टाइप का वीडियो था पहले आप देख लिए पहले इस टाइप का वीडियो है फिर इस टाइप का मैंने इसको एडिट किया है तो यह कैसे एडिट किया जाता है कैसे बनाया जाता है तो वीडियो पे बने रहेगा तब ही आपको सब समझ में आएगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिज सब्सक्राइब कर लिजे और बेर लाइकन को प्रेस कर लिजे ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपको समझ समय पे मिलता रहे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम बेस्ट किये सबसे पहले आपको वीडियो एडिट करने से पहले सबसे पहले आपको वीडियो एप किया हो सकता होगी तो यह आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा तो simply आप वहाँ से जाकर simply download कर लिजेगा मैं simply यहाँ से इसको open करता हूँ तो आप जो ही open करेंगे तो आपके सामने ASI इंटरफेस देखने को मिलेगा तो simply यतना होने के बात अब नीचो जो plus वाल आइकन दिख रहा है simply उसके हम click करेंगे new project वाले option पर जाकर अब आपको यहाँ पर कुछ इस परकार का वीडियो shoot कर लेना है तो देख की कुछ इस परकार का वीडियो यहाँ पर shoot कर लेना है अब यह जो black वाला है इसको हम simply एक बार click करकर इसको हम delete कर देंगे और यह जो आपको आपको यहाँ फालतू का जो पार्ट देखे उसको एकर क्लिक करकर इसको हम यहाँ छोटा कर लेंगे ताकि जो पीछे का जो इस्टा पार्ट वो कट जाएगा तो वीडियो कट करने के बाद अब simply हम इस वाले option पर आकर तो इस वाले option पर आएंगे फिर वीडियो फोटो पर आप्सन पर जाने के बाद फिर फोटो वाले option पर आने के बाद अब यहाँ पे एक PNG जो है इसको हम यहाँ पर आइड करेंगे तो इसका जो लिंक है मैं अपने description ने दे दूंगा वहाँ से आजा कर simply download कर लिजेगा अब इसको एक बार किलिक करके इसको हम थोड़ा इसका जो है लेंद को हम बढ़ा देंगे फिर एक बार इसको इसको जो नीचे जो blending वाला option दिखरा है sim close यहाँ जो blending वाला option दिखरा है उसको यहाँ पर multiply कर देना है अब इसकी जो opacity अपने इसाफ से यहाँ रख लिजेगा फिर इसको हम यहाँ से write कर देंगे फिर marks वाले option पर जाएंगे फिर जो first वाला option दिखरा है इसको इसको click करके फिर दोबारा एक बार click करेंगे अब यह जो नीचे वाला इस पर हम एक बार इसको scroll करके नीचे लाएंगे तो यह जो रिल्स बनाएगा तो वहाँ पर जाकर आप यहाँ पर music लगा देजिएगा तो मैं सिर्फ आपको यहाँ पर flag लगाना सिखाया है हूँ अब यहाँ पर जो export वाला आपसन दिखर आए उपर यहाँ पर export कर लेंगे हम तो वीडियो कैसी लगी प्लिस लाइक करें शेर करें और चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लिस सस्क्राइब कर लिजे ताकि इसी अच्छी अच्छी वीडियो आपको समय समय मिलता रहे तो चलिए वीडियो अंत करता हूँ जयें दोस्तों बंदे मातर